Hey guys, welcome back. और एक और मैं डेली कॉन्वर्सेशन के बेस पे एक डेली यूज़ होने वाले फ्रेजेस आपके सामने लाया हूँ। सो लेट्स गेट स्टार्टेड। सबसे पहले बात करते हैं चैन चुरा लेना। तो इसको बोला जाता है स्टील द फैंसी, ठीक है, या आप बोलते हैं कि वाह वाह चुरा लेना, राइट। सो उसको बोला जाएगा हमेशा स्टील द फैंसी। नेक्स्ट है छा जाना। तो इसका मतलब होता है स्टील द शो। आपके एक फ्रेंड ने बहुत अच्छा एक लेक्चर दिया या बहुत अच्छा एक प्रेजेंटेशन दिया है और आप उसको बोलते हैं कि छा जाना यार, तू तो छा गया। Seriously man, you steal the show, ठीक है, आपने शो को चुरा लिया या आप इस शो में छा गए। नेक्स्ट बात करते हैं छा गया, सेम उसी का है कि स्टोल द शो, कि ये उसी का एक पास्ट फॉर्म हो गया है कि छा गया, स्टोल द शो। नेक्स्ट है धिक्कार है, ठीक है, बहुत ही नेगेटिव वे में बोला जाता है। जैसे कि आपके फ्रेंड ने बहुत आपके साथ गलत किया है तो आप बोलेंगे कि आप पर धिक्कार है, तो फाई ऑन यू, राइट। नेक्स्ट है बहुत ही शर्म की बात है, ये भी एक नेगेटिव वे है किसी को बोलने के लिए, तो इसको बोला जाता है शेम ऑन यू, ठीक है, शर्म की बात है। या दूसरा आप इसको बोल सकते हैं व्हाट अ शेम, कितने शर्म की बात है, तो बोथ सेंटेंसेस आर सेम। नेक्स्ट है चुल्लू भर पानी में डूब मरो, तो इसको बोला जाएगा piss on you. Actually piss is your toilet, so बहुत ही नेगेटिव होता है कि पिस ऑन यू, ठीक है, चुल्लू पर पानी में डूब मरो। नेक्स्ट है तेरे बाप का क्या जाता है, या आप, आप कोई भी चीज़ है, जैसे कोई भी चीज़ हो रही है और उसका रिलेशन ना आपसे है ना आपके फ्रेंड से है, तो आप बोलेंगे कि इसमें तेरा जा क्या रहा है, जो हो रहा है होने दो। So what goes of your pop, तो यहाँ पे जो पॉप है, पॉप मीन्स एक्चुअली फादर को बोलते हैं, ठीक है, लेकिन बहुत स्लैंग में बोलते हैं अमेरिकन में, स्लैंग वे में पॉप को डैड कहा जाता है, डैड या फादर्स, ठीक है, तो pop means father, what goes of your pop. Next है बहुत ज़्यादा परेशान होना, जैसे कि कुछ कभी-कभी आप बहुत ज़्यादा परेशान हो जाते हैं तो आप क्या बोल सकते हैं कि I am sick and tired, ठीक है, मैं बहुत ज़्यादा परेशान और थका हुआ हूँ, I am sick and tired. Next है गलती थोपना, जैसे कि आपका फ्रेंड आपके ऊपर कोई गलती थोप रहा है तो उसको English में बोला जाता है पास द बक, ठीक है, तो आप बोल सकते हैं डोंट पास द बक, मतलब अपनी गलती मेरे ऊपर मत थोपो। देखिए बक्स मतलब भी एक्चुअली अगर यहाँ पे एस लगा दिया जाएगा तो बक्स मतलब वहाँ के पैसे को बोला जाता है कि बक्स, ठीक है। नेक्स्ट है बदतमीजी से बात करना, ठीक है, तो उसको बोलेंगे आप स्पीक ब्लंटली। ब्लंटली मतलब होता है बदतमीजी, सो बदतमीजी से बोलना या बदतमीजी से बात करना, स्पीक ब्लंटली। नेक्स्ट है अपने शब्दों पर टिके रहो, ठीक है, तो इसको बोलते हैं स्टिक ऑन योर वर्ड्स, ठीक है, स्टिक मतलब क्या होता है, टिके रहना, ऑन योर वर्ड्स जो भी आपने कहा है, तो ऐसा बोलो कि आप उस पर टिके रह सकें, ठीक है।
नेक्स्ट है बात का बतंगड़ बनाना या बोला जाता है बात की खाल निकालना। सो, इसका मीन होता है स्प्लिट द हेयर। देखिए स्प्लिट मतलब क्या होता है, किसी भी चीज़ को दो भागों में डिवाइड करना या उसको तोड़ना। तो स्प्लिट द हेयर, अब आपके बाल इतने छोटे होते हैं उसको भी आप तोड़ रहे हैं, ठीक है, वैसे ही होता है कि एक छोटी सी बात है उसकी भी आप खाल निकाल रहे हैं। So split the hair. Next है क्या करें क्या ना करें। सो इसको बोला जाता है what to do what not to do. I am in a fix. तो कभी-कभी ऐसी सिचुएशंस आती हैं कि आप बोलते हैं क्या करें क्या ना करें। So what to do what not to do. वैसे ही बहुत तरीके से बोला जाता है किससे बात करें किससे बात ना करें। I am in a fix मतलब कि मैं फिक्स हो गया हूँ या थम गया हूँ, स्टक हो गया हूँ, ठीक है, रुक गया हूँ। वैसे ही आप ईट के लिए बोल सकते हैं what to eat what not to eat. जैसे आपके सामने आपका आपको भूख लगी है और बहुत आपका फेवरेट खाना आपके सामने रखा है तो आप बोलेंगे what to eat what not to eat, क्या खाऊं क्या नहीं खाऊं। वैसे ही पीने के लिए वैसे ही diet, listen, watch, what to watch what not to watch, क्या देखूं क्या नहीं देखूं। I am in a fix, मैं फिक्स हो गया हूं, मैं अटक गया हूं। नेक्स्ट है, देखो ये बहुत ज़्यादा, अगर आप अमेरिकन या फिर कोई हॉलीवुड मूवीज़ या सीरियल्स देखते हैं तो उसमें बहुत ज़्यादा यूज़ होता है हेयर वी गो या देयर वी गो। इसका मीन क्या होता है कि जैसे कि आप और आपका फ्रेंड कुछ सर्च कर रहे हैं, बोलते हैं कि मी एंड माय फ्रेंड, तो वो भी एक गलत वे होता है बोलने का। तो आप बोलेंगे माय फ्रेंड एंड आई, ठीक है। English में हमेशा दूसरे पर्सन को पहले रिस्पेक्ट दी जाती है। So my friend and I, ठीक है। जैसे आप और आपका फ्रेंड है, आपका मोबाइल ढूंढ रहे हैं, आपका मोबाइल नहीं मिल रहा है, तो आप और आपका फ्रेंड मोबाइल ढूंढ रहे हैं, तो आपके फ्रेंड को मोबाइल जस्ट मिल गया है, तो वो क्या बोलेगा, हेयर वी गो, मतलब ये रहा। जैसे कि here we go on the table, ये रहा टेबल के ऊपर। वैसे ही हेयर और देर में तो डिफरेंस आपको पता ही है, तो अगर थोड़ा सा दूर है तो वो बोलेगा कि देयर वी गो, ठीक है, वो रहा ऑन द टेबल, टेबल के ऊपर। बहुत ज़्यादा यूज़ होता है, बहुत ही कॉमन वे है। नेक्स्ट है जितना जल्दी हो सके, तो उसको बोला जाता है एज सून एज पॉसिबल, ठीक है। इसका एक बिजनेस वे में शॉर्ट फॉर्म होता है एसैप, जिसे बोलते हैं कि डू इट एसैप, मतलब do it as soon as possible. और ये डेली यूसेज फ्रेजेस हैं, तो इसको याद कीजिए, और कोई भी कंफ्यूजन हो, कोई भी इशू हो या और किसी के बारे में पूछना हो, so you can comment on the comment box, right. So if you like this video give it a thumbs up. तो बहुत ही शॉर्ट वीडियो है और बहुत ही इंपॉर्टेंट मैंने आपको, अ, फ्रेजेस बता दिए जो आपके डेली बेसिस पे आप यूज़ कर सकते हैं, right. So thanks for watching this video and bye for now.